Hello viewers, welcome to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra और आज मैं आपको बताऊंगी ड्रम स्टिक्स यानी सहजन के फ़ायदे। दोस्तों, सहजन को Moringa oleifera के नाम से भी जाना जाता है। ये साउथ इंडियन डिशेस में काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसमें carbohydrate, proteins, calcium, potassium, iron, magnesium, vitamin A, vitamin C, vitamin B भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसकी जड़ से लेकर इसके फूल, इसकी पत्तियां भी बहुत फ़ायदेमंद हैं। आइए जानते हैं सहजन के फ़ायदे। ड्रमस्टिक सभी डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए उपयोगी है। हैज़ा, दस्त, पेचिश या पीलिया होने पर एक चम्मच सहजन की पत्तियों के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर एक ग्लास नारियल पानी के साथ इनको लेने से इन सब बीमारियों में बहुत राहत मिलती है। सहजन में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होने के कारण ये गले, त्वचा और छाती के इन्फेक्शंस को प्रिवेंट करने के लिए भी काम करता है। इसकी पत्तियों को एंटीबायोटिक साबुन बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। इसमें आयरन काफ़ी अधिक मात्रा में होता है। ये अनीमिया यानी खून की कमी को दूर करने में बहुत ही उपयोगी है और साथ ही साथ ये हमारे ब्लड को प्यूरिफाई भी करता है। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर से परेशान हैं तो सहजन की पत्तियों का रस निकालकर रोज़ पीने से आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। अगर आपको सर्दी, जुकाम, फ्लू या फिर सोर थ्रोट हो गया है तो ड्रमस्टिक का सूप बनाकर पी लीजिए। सर्दी जुकाम में बहुत राहत मिलेगी। इसका सेवन करने से एस्थमा और वीजिंग में भी बहुत आराम मिलता है। आयुर्वेदा में सहजन को सदियों से मेल इनफर्टिलिटी और इम्पोटेंसी की समस्या को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसका रेगुलरली सेवन करने से प्रीमेच्योर इजैकुलेशन और शीघ्र पतन की समस्या से जल्दी ही छुटकारा मिल जाता है और शुक्राणुओं की क्वालिटी और क्वांटिटी में भी सुधार आता है। हमारी स्किन को ब्राइट और ब्लेमिश फ्री बनाने के लिए भी सहजन बहुत उपयोगी है। इसको खाने और इसको क्रश करके फेस पर लगाने से एक्ने और पिंपल्स दूर होते हैं और रिंकल्स भी जल्दी नहीं आते हैं, त्वचा जवान बनी रहती है। ड्रमस्टिक और इसकी पत्तियों का सेवन रेगुलरली करने से कैंसर होने की संभावना 80% तक कम हो जाती है और ब्रेस्ट कैंसर के लिए ये ट्रीटमेंट का भी काम करती है।
आंतों में ट्यूमर या अल्सर होने पर ड्रमस्टिक का सेवन करने से उनका साइज भी काफ़ी रिड्यूस हो जाता है। सहजन की पत्तियों का सूप पीने से महिलाओं में पीरियड्स नियमित रूप से आते हैं और पीरियड्स में होने वाले दर्द और क्रैम्प्स से भी छुटकारा मिल जाता है। महिलाओं में होने वाले यूट्रस फाइब्रॉइड्स से जुड़े पेन को ट्रीट करने में भी सहजन काफ़ी असरदार है। इससे फाइब्रॉइड्स का साइज भी काफ़ी श्रिंक हो जाता है। सहजन हमारे नर्वस सिस्टम और ब्रेन के लिए भी एक टॉनिक का काम करता है। इसे खाने से ब्रेन पावर बढ़ती है और कंसंट्रेशन में भी सुधार आता है। रिसर्चेस से पता चला है कि सहजन का प्रयोग डेली डाइट में करने से ब्लड शुगर लेवल भी रिड्यूस हो जाता है। इसलिए डायबिटिक लोगों के लिए भी ये एक मेडिसिन, एक औषधि का काम करता है। सहजन खाने से आंखों के देखने की शक्ति बढ़ती है, रेटिना की लाइफ बढ़ती है, जिससे उम्र के साथ होने वाले आंखों के रोग जैसे मोतियाबिंद आदि की समस्या उत्पन्न ही नहीं होती। जो लोग मोटापा कम करना चाहते हैं उनके लिए भी ये काफ़ी उपयोगी है, क्योंकि इसमें फास्फोरस काफ़ी अधिक मात्रा में होता है, जो कि हमारे शरीर की चर्बी को बहुत ही जल्दी बर्न कर देता है। इसमें कैल्शियम भी काफ़ी मात्रा में होता है, इसलिए ये हमारी हड्डियों और दांतों के लिए भी एक टॉनिक है। इसे खाने से बच्चों की हड्डियों का विकास अच्छे से होता है, उनकी लंबाई बढ़ती है, हड्डियां स्ट्रांग रहती हैं और साथ ही बुढ़ापे में ऑस्टियोपोरोसिस और अर्थराइटिस की समस्या से बचाव होता है। सहजन दांतों और मसूड़ों की प्रॉब्लम्स जैसे दांत का दर्द, पायरिया आदि से भी छुटकारा दिलाता है। तो ये थे सहजन के फ़ायदे। है ना ये बड़े काम की चीज़। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अपने कीमती कमेंट्स भी मुझे दीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर मैं आपके पास फिर आऊँगी। तब तक के लिए stay healthy, always be happy and take good care of yourself. Thank you for watching my video. Bye.